सो अलो दोस्तों स्वागता आपका अपने यूट्यूब चैनल पे से स्टाड़ी सेंटर पर सो दोस्तों जैसा कि पता कि आप सो को इस चैनल पे कलाश्टेंध की मैथेमेटिक्स की सालोशन करा जा रही है और आज हम लोगे स्टाड करें चेप्टर नमबर सेवन जिसका नाम है कोडिनिर जेमेट्री और इस अध्या में हम लोग प्रसनावली 7.1 को हल करने वाले हैं तो चैनल पे यदि आप फर्स्ट टाइम है तो जरू से जरू चैनल को सस्क्राइब किजएगा बिल आइकन को प्रेस कर देजएगा ताकि हरे एक वीडियो का निटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं फर्स्ट क्योशन क्या गयरा है तो फर्स्ट क्योशन ये कह रहा है कि बिंदूओं के निमनलिखित योगमों के बिच की दूरी याद कर नहीं है तो आपको डिश्टेंस वाली फार्मूला याद होगी डिश्टेंस का फार्मूला क्या होता है डिश्टेंस का फार्मूला क्या होता है डिश्टेंस का जो फार्मूला होता है यक्स इसकल्डू जहां पर यक्स आपको डिनोट करता है कि दो बिंदू के बिच की दूरी क्य होती है जैसे देखिए यहां पे क्या है कोई रेखा है और यह है क्यों दो बिंदों से निर्धारित यदि इसका निर्धेशांग था मलुग मानें यक्सवन और Q के बीच कि यदि हमको दूरी याद करनी है PQ तो हमकी इसकी formula कैसे बनेगे तो इसको formula derive करा जाएगा बाद में आप लोग के ओल formula को इसको याद करेजिए formula PQ is equals to क्या हो जाता है under root में x2 x2 minus x1 का whole square plus में क्या हो जाता है y2 minus y1 का whole square ठीक है तो यह हो जाएगी आपकी formula जैसे ही यह formula आप सभी को याद हो जाता है तो आप इस questions को आसानी से solve कर सकते हैं और इस questions से आप सभी को board exam में देखने को मिल जाएंगे और यह दो number में आते हैं board गया में तो आएए अग इन तीनो questions का इन तीनों को जो point दिया गया है इसका solution देखते हैं ठीक है तो चलिए फटा फट से start करें ठीक है पहले इसको मिटा देते हैं take है हो गया अब देखिए first question क्या क्या कह रहा है first question आपका क्या कह रहा है first question यह है point नमर यह देखिए 2,3 और 4,1 इन दोनों बिंदों की बीच की दूरी आद करने है जैसे यदि हम माल है यदि ये P और Q दो point है यदि ये P है और ये Q है और इसका निर्दसांक दिया है 2 कामा 3 ठीक है और इसका क्या दिया है 4 कामा 1 ठीक तो यदि हम इन दोनों बिंदों की बिच की दुरी याद करें तो हमारा फार्मूला क्या बना था? यहाँ पे देख सकते हैं PQ हमारा क्या फार्मूला बनेगा? अंडर रूट X2-X1 का होली स्क्वेर प्लस Y2-Y1 का होली स्क्वेर अब यहाँ पे जो 2 है वो X1 को डिनोट करता है और जो 3 है वो X2 को डिनोट करता है Y2 को, sorry Y1 को डिनोट करता है किसको डिनोट करेगा? जो X2 है यह Y1 को डिनोट करेगा, ठीक है? और यहाँ पे जो यह है यह X2 को डिनोट करेगा और यहाँ पे जो 1 है यह Y2 को डिनोट करेगा ु आ अब देखीए यहां पर हुआ तो है आपकी वैल्यू यह आजाएगे अन्डारूट फॉर प्लस फॉर ठीक है अब रूट रूट होने के बाद अब इसको थोड़ा सी और हम क्या कर सकते हैं इसको और थोड़ा सा सिंप्लिपाई कर सकते हैं कि इसमें कि इसको अंडर रूट रूट को तो तो इसका फ्रेक्शन क्या होता है 2 4 2 2 2 1 तो यहां पे जो जोड़ा बनता वो बाहर आ जाता है 2 और जो देखते हैं next क्या कर रहा है next कौन सा point है तो next क्या देया है point आपका next point है कि minus 5 7 और 1 है minus 1 और 3 ठीक है तो यदि हम इन दोनों की point को P और Q से denote करते हैं P और Q से और minus 5 को minus 5 कामा 7 को P देदा हैं और minus 1 कामा 3 को Q देदा हैं तो यहां से बच्चों हम क्या find out कर सकते हैं यहां से जो यक्स 1 की value होगी वो minus 5 होगी ठीक है और यक्स 2 की value जो होगी minus 1 होगी ठीक है और यहां से लिकाल सकते हैं कि y1 की जो value होगी वो 7 होगी और y2 की जो value होगी वो 3 होगी ठीक है तो यसे आप लोग value find out कर चुके हैं अब यहाँ पे आप देखिए अब यहाँ पे आप देखिए कि P की उचकल टू फार्मूला पूर्मूला होई लगेगा फार्मूले होई लगाना है value फूट करना है और इस वो आपको तुरंत मिल जाएगा 4 root 2 यह अपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगी ठीक है तो हमने 2 point की इस तरह किसे निकाल ली अब 3rd वाला जो point कह रहा है उसको भी देख लेते हैं तो 3rd वाली क्या कह रहा है 3rd में जो point दिया है आपको a और b दिया है क्या दिया है a b एक दिया है और एक minus a भी दिया है यदि हम इसको p माने इस point को और एक point को क्या माने इसको मान लेते है a comma b ठीक है और एक क्या minus a comma minus b ठीक है minus a comma minus b एक बार और देखते है यहां पे जो point हम लोग ले रहा है P और Q यहां पे क्या है A कम भी और यहां क्या है माइनस A कम माइनस B ठीक है अब यहां से आप सभी को क्या हो जाएगा यहां से आपकी जो X1 की बैलू हो जाएगी 1 हो जाएगी और यहां से यक्ष्टू की बैलू क्या हो जाएगी माइनस A हो जाएगी और यहां से Y1 की जो बैलू हो जाएगी और यहां से Y2 की जो बैलू हो जाएगी माइनस B अब इसको जैसे ही जैसे ही इसको हम क्या करेंगे फिल अब करेंगे जैसे ही इसको हम फिल अब करेंगे तो यहां पर आपकी वैलू कुछ इस परकार से आ जाएगी अब थोड़ी सी और आगे बढ़ते हैं अब थोड़ी सी और आगे बढ़ते हैं सेकन्ड क्या कह रहा है सेकन्ड वाले क्योस्टण से एक नजर डालते हैं सेकन्ड क्योस्टण आपका ये कह रहा है प्रस्ण क्या बिन्दू कु जीरो जीरो और जखतिस किःना 15 की बीच की दुरी निकाल सकते हैं को क्या मालना है है इस पॉइंट को P माल ना है और इस पॉइंट को Q मालना है ठीक है तो इन डूनों बीच की दूर coalition सकते हैं मैंने फॉर्स्टमय को स्छान क्युं मैं कर के ठीक है अब क्या अनुचीजिष 7.2 में दिए गए दोनों sir A और B के भी में इसकी दूरी याद कर सकते हैं, बिलकुल कर सकते हैं, यदि हम चीतर की अन्यसार, यदि चीतन के दिया होगा, beef में आप सभी देख सकते हैं, बिंद्वित ने हैं, Century様ा हम को यही वही लगानी है, किया लगानी है, फार्मूली जो हमको given है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा यहाँ पे x1 is equal to 0 हो जाएगी और x2 is equal to 36 हो जाएगा y1 is equal to 0 हो जाएगा और y2 is equal to 15 हो जाएगी जैसे यह बहलू हम फूट करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ही इस परकार से मिल जाएगी यहाँ पे देखिए ठीक है इस तरीके से 36 का स्कॉ 49 का वर्गमूल होता है तो यहाँ पे जो आप सभी दोनों ए और बी के बीज की जो सहर की डिस्टेंस मिलेगी तो 39 कीलो मीटर में मिलेगी आपको फिकर देखना है और सभी को फिगर दिया होगा ठीक है अब हम लोग देखते हैं क्यूश्टन नमबर थी का सालुशन क्या है ठीक है तो दोस्तों यदि आप चैनल पर फॉर्स टाइम है तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब किजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर देजिएगा ठीक है ताकि जैसे इस वीडियो अपलोड करूं आप सबी के पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंचें ठीक तो अब देखते हैं 3rd solution क्या दिया है किस्यू नमब थड़ी यह करा रहा है तो दिताजिक कि युग बिंदू इतना इतना सरेखी है सरेखी का मतलब देखिए यदि हम एक राइट एंग्ल ट्रेंगल बना है राइट एंग्ल ट्रेंगल मतलब इसका जो एक कोड़ रहे होता है 90 degree यह हो गया यदि हम इसका नाम दें A, B और C तो अभी इसका सरेक दिखाना है इसको सरेक दिखाना है इन तीनों बिंदों को तो इन बिंदों को सरेक दिखाने का जो प्रतिबंद होता है जो आपको क्राइटेरिया दी जाती है वो क्राइटेरिया आपकी यह होती है कि दो भ इसी का जो स्क्वारों जाता है U B Plus B C स्क्वार के बराबर हो जाता है यह पाइधागोरस थीरं कहता है तो यही थीर्म हम को इस फार्मूले में इस क्योस्ष्टन स्में लगा देनी है और वो कैसे लगानी है आईए देखते हूं आप जड़ा देखिए यदि हम A B Plus B C is equal to करते हैं A C के तो हम यह कह सकते हैं कि यह जो point given है यह सरेख होंगे ठीक तो आईए अब हम लोग इस criteria को follow करते हुए इस questions का solution करते हैं और देखते हैं क्या यह सिध्ध हो पाता है या निर्धारित हो पाता है कि यह सरेख है या थो नहीं ठीक है तो सबसे पहले हम लोग A भी निकालते हैं तो A का point यहाँ पे है B का point 2,3 है C का point कितना minus 2 कामा minus 11 है ठीक है तो अब यहाँ पी A भी निकालना है तो मैंने इसके पहले वाले वीडियो में X2, X1, Y2 और Y1 की पहचान करना बता दिया है कैसे पहचान करना है तो जो first point होता है जो first number होती है उसको X1 बोलते है जो second होती है Y1 जैसे ही यदि आप coordinate पढ़े होंगे X, X और Y तो यहाँ पी जो X का point दिया होता है X का point दिया होता है उसको पहले लिखते हैं और इसको हम लोग क्या कहते हैं भूज कहते हैं ठीक और जो second number पे point लिखा है जो second number पे point है उसको कोटी बोलते हैं तो किसी भी point को यदि कोई quadrant में किसी point को दर्शाते हैं तो उस point की यदि हमको निर्दे सांकन लिखनी है तो सबसे पहले हमको X axis पे चलना होगा तो हमको सबसे पहले X axis पे देखना होगी X axis पे उस point कितना कितनी दूरी तेंख कर रही है तब हम उस point का क्या निकाल सकते हैं तब हम उस point का वो बिंदू का निर्दे सांक निकाल सकते हैं तो यह होगी coordinate की बात हो गई अब इसका solution देखो इसका solution देखते हैं इसका solution यह कह रहा है अब आपको निकाल नहीं है मैंने त्रिभूज बनाई थी वो उसके बाद क्या है यहाँ पे X1 is equal to 1 है और X2 is equal to 2 है और X3 is equal to कितना है minus 2 है तो X3 पे नहीं जाना है ठीक है X2 और X2 1 को लेकर हमको चलना है तो under root X2 minus X1 का X2 A B हमको समकोड त्रिभूज बना लेनी है A B C इससे कोई दिकत तो नहीं होगी यहाँ पे मैंने इस point को A नाम दे दिया इसको B दे दिया और इसको C दिया दिया ठीक है तो इस point का नाम हमने क्या दे दिया C तो अब यहाँ पे निकाल सकते हैं जैसे इसकी value find out करेंगे तो यहाँ पे आपकी A B की जो value आएगी under root में 5 पाएगी ठीक अब थोड़ा सा आगे चलते हैं यदि हम BC की value find out करना चाहें यदि हम BC की value find out करना चाहें तो BC की value आपको यहाँ पे फार्मूले में रखना है क्या under root x2 minus x1 का whole square ठीक प्लस y2 minus y1 का whole square ऐसे रखना है फार्मूले में उसके बाद हमको जैसे ही find out करेंगे तो आगे हमारी जाएगी under root में solar plus x90 और यहाँ से BC की value find out होगी 2 root 53 अब थोड़ी सी AC की value पर ध्यान देते हैं तो AC की value यदि निकाला जाए तो जैसी फार्मूले में हम लोग क्या करेंगे value put करेंगे तो हमारी जो AC की value निकल के आएगी under root 264, 65 तो अब यहाँ पे देखिए यदि अब यहाँ पे हमको criteria क्या लगानी थी हमको criteria यह लगानी थी कि हमको criteria यह लगानी थी कि यदि AC यदि AC जिकन्स्टू हो जाए AB प्लस BC के तो हम कह सकते हैं कि यह संरेक है ठीक है तो अब इसका criteria फालो करते हैं यदि under root में इसका अंडरोड 265 is equal to करें AB क्या मिला था हमको अंडरोड में 5 प्लस BC क्या मिला था तो क्या यह आपस में equal हैं तो यह क्या है आपस में equal नहीं है यह संरेक ही नहीं है ठीक है तो इस questions का हम लोग ने बहुत ही आसानी के तरीके से और बहुत ही क्योंचर में आपस अभी को कोई भी doubt नहीं रहा गया होगा आपको सबसे पहले क्या करना है एक triangle बनानी है और इसका इस टाइप की question की जो criteria होती है बस आपको इसी विध्यान देना है AB plus BC is equal to AC यदी आ जाता है तो आप कहाएंगे संरेक है यदी नहीं आता है तो आपका एंगे संरेक नहीं है और इसमें आप सभी को कौन सा ट्रेंगल बनाना है इसमें आप सभी को कौन सा ट्रेंगल बनाना है राइट एंगल ट्रेंगल जिसका equal 90 डिगर होता है तो आईए आप question number 4 की तरफ ध्यान दे question number 4 क्या रहा कि जाच कीजिए कि क्या बींदू A 5,2 question नमबर जो B point है 6,4 और जो C point है 7,2 एक संद्यूभाव त्रिभोज है अब संद्यूभाव का मतलब समझे दोस्तों संद्यूभाव त्रिभोज का मतलब तो समझना जरूरी है ना संद्यूभाव त्रिभोज मतलब क्या है जिसकी दोव हो जाएं जिसकी दोव हो जाएं क्या हूं समान हूं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं तो उसको हम लोग सी दिवासा में कह देते हैं सम्देवाव। ठीक है यह होता है सम्देवाव। इसको आप लोग राइट कर लेज़ेगा लिख लेज़ेगा क्योंकि यह बोड़ियाम कैसे में काफी फायदे मन्द वह बाटीक तो सम्दिवाव समझ गया है सम्दिवाव तरफुज को वदि आप बनाना चाहें तो कैसे बन आएंगे आप सम्दिवाव तरफुज को जराइदा द्यान देजिए सम्दिवाव तरफुज मतलब जिसकी दो भूजाएं क्या हो आपस में एकवल हो ठीक है इसको थोड़ा सा इसको बैक करते हैं सम्दिवाव तरफुज मतलब जिसकी दो भूजाएं क्या हो आपस में एक क्या ये ये भुजाएं ये जो है क्या इसके बराबर है यानि कि यहां पर बी सी इक्वास टू है यह के यहां पर आपको दिखाए दे रहा है यहां पर जो एबी इक्वास टू है आपको यहां पर दो बींदवे दिखाए दे रही है कि एबी जो इक्वाल है यह आपका कंपलेट सेंस दे रहा है तो यदि इस क्राइटेरिया को लेकर चला दे तो हम इस फार्मूले को इस क्यूस्ट्चन को हम जाच कर सकते हैं कि यह जो बींदू जो दिये गए हैं यह समध और सम्दिवाद तरगोज के सिर्स हैं तो हमको किसको फालो करना है A, B और A, C को यदि हम इन दोनों भूजाओं को बरावर दिखा दें यदि इसके बीज की दूरी को इक्वल कर दें इसके बीज की दूरी को तो हम कह सकते हैं कि यह जो पॉइंट है यह सम्दिवाद तरगोज के सिर्स है तो आईए इसके सालूसन को देख लेते हैं ठीक है इसके सालूसन को देखते है तो यहाँ पर आपको A, B दिया गया है A, B, सबसे पहले A, B निकालते हैं हमने यहाँ A, B और C पॉइंट से इसको डिनोट कर दिया यह पॉइंट का 5, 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 6, 6, 1, पुछले वीडियो में मैंने बता दिया है जो है कि रेपेजेंट करना उसको प्रहा चाना प्रदेसित करना तो आप लोग इसको बेलू पूट कर देंगे ठीक value food करने के बाद आपका कुछ इस तरीके से value आएगा 6-5, 4-6 इतना आज़ा है उसके बाद क्या होगा जैसे ही थोड़ा सा उपर बढ़ेंगे तो इसकी जो value निकल के आएगी वो आएगी a b is equal to under root 37 ठीक है तो यहाँ पर क्या होगया कि a b की जो value होगई 37 होगई ठीक थोड़ा सा आगे चलिए basic value निकल लेते हैं तो basic value निकल लेके लिए आपको formula में value को put करना है point को आपका फिर basic निकल किया जाएगा तो यहाँ पर basic value भी under root में कितना आगई 37 आगई तो यहाँ पर दो point तो follow होगए जिसको हमको लेकर चलना था यानि कि हम लोगे ने क्या किया था हमको लोगों ने a b is equals to ac दिखलाया था ना तो यह point अभी तो नहीं आया ना अभी तो यह क्या कर रहा है कि a b is equals to क्या हो जा रहा है अब ac तो कुछ triangle इस परकार से बनेंगे ठीक तो दो criteria यानि कि दो भुजाएं हमको मिल गई है दो भुजाएं याद एककोल मिल गई है तो third जो होगा already different होगा अब देखी कैसे ac आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ac की value कितने निकली है ac की value कितने निकली है two ठीक तो यहाँ पर जो triangle बनेगा इस तरीके से बनेगा a a b c तो यह जो equal होगी इन दोनों के equal हो जाएगा तो यहाँ पर a b is equal to किसकी हो गया b c then we can say that यह जो यह जो value find out होगी यह जो point है यह सम्दू बाहत तो भुज़ के शिर्स हैं अब पांचवे question की तरफ चले हैं ठीक है पांचवे question क्या कर रहा है जड़ा देखते हैं पांचवे question पर प्रकाश डालते हैं कैसे प्रकाश डालेंगे भाई टाच से डालेंगे क्या नहीं हम लोग इसको देखना है हमको इस नजरी से देखना कि कैसे साल्व करना ठीक है question नमबर 5 को देखते हैं किसी कच्छा में चार मित्र बिंदूं चार मित्र बिंदूं ए बी सी डी पर बैठे हुए हैं यदि कोई कलास है और इसमें कोई पॉइंट चार पॉइंट है ए बी सी डी में बैठे हुए हैं जैसे कि आकरित 7.4 में 7.8 में दरस आया गया है यह देके बैठे हुएगा तो देख लिजेगा फिगर कैसा है चंपा और चमेली कच्छा के अंदर आती है और कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा चमेली से पुछती है क्या तुम नहीं सोचती हो ए बी सी डी एक वर्ग है यदि एक वर्ग है यह बराबर इसके और यह बराबर इसके वर्ग का तो यही होता ना स्क्वेर की स्क्वेर की जो क्राइटेरिया होती है यह होती है चमेली इससे समत नहीं हो दूरी सुका सुत्र परयोग करके बताए कि इन में कौन सही है हमारे पास चार बि देखिए यहां पर आप solution को देखिए यहां पर दिया गया हमारे पास कितने point है 4 point A B C D A B C D 4 point दिया गया तो A B यदि हम निकलना चाहें तो figure के माद्धेम से आप यदि देख सकते हैं point उसके दर साया होगा तो यहां पर आपको क्या निकलना पड़ेगा दोरी दूरी का formula जैसे यह लगाएंगे तो आपको पूछ junto कर ने के बदध थोड़ी olla क्यांब कर रहाएंगे यहां पर जो QI की वह निकलंखिया यह यहां पर जो एविकीए वह निकल साथ पर ए बी बी सी और सी डी और एडी क्यों निकालेंगे वाई इसको क्यों निकालना है इसको इसलिए निकाला जा रहा है ताकि यहां पर आप लो यहां पर जो चमपा चमली बात कर रहे हैं वो एक स्क्वेयर की बात कर रहे हैं किसकी बात कर रहे हैं इस्क्वेर की बात कर रहे हैं तो इस्क्वेर की बात करेंगे तो इस्क्वेर की जो प्रपर्टी आपको पता होगी कि आम दोनों चारव हो जाएं क्या होती है इक्वल होती है और इनकी कोण कितने होते हैं 90 डिग्री और इसकी वीच के जो भी कड़ होते हैं वर्ग के जो भी तब हम लोग questions को solve करते हैं ये माल लिया मैंने एक क्या है work है A, B, C, D इसकी property क्या होती है भाई साब work की property क्या होती है सबसे पहले की चारोग हो जाएं आपस में equal होती है first property ये है A, B is equal to B, C is equal to C, D is equal to A, D ठीक है ये है first property है second property ये होती है कि इनके code जो होते है code D is equal to code C is equal to code A is equal to code B is equal to 90 degree ये भी आपको property पता होगी ठीक है अब थर्ड जो property है third property क्या गयता है कि इसके बिज की जो भी कड़ होती है ठाइगो न ये भी आपस में क्या हो जाएंगी equal हो जाएंगी यानि कि जो भी कड़ है D, B is equal to A, C ये भी ये third property होती है तो अब केसन की ज्यादा broad में नहीं जाने का है आपको बस simply इसको solve करना है तो B, C की value आप लोग देख सकते है कितना निकला है 3 root B, C की value कितने निकली 3 root 2 और A, B की value कितने निकली थी 3 root 2 अब आपको ये जानना जरूरी है value कैसे put करनी है हर बार नहीं बताए जागा आप लोग इसको जान से देख सकते हैं कि कैसे put किया गया इतना तो आप सभी को पता होगा 10th standard के बच्चे हैं ठीक अब CD निकालते हैं क्यों CD निकाला जाए CD की value find out किया जाए CD की value वो निकल के कितनी आई है CD की value कितने निकल के आ रही है 3 root 2 तो यहाँ पर 3 property काम कर रही है कौन कौन सी A B is equal to B C is equal to CD तिन property और एक property यदि और कामने हो जाए यदि DE यानि कि AD यदि निकाल दे आ जाए इतना आ जाए AD is equal to 3 root 2 आ जाए ना तो हम लोग का काम बन जाएगा बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा तो यहाँ पर AD को जरा ध्यान से देखिएगा AD बिटा क्या कर रहे है AD यहाँ पर क्या करना formula put करना और यहाँ पर AD की जो value निकल के आ रही है AD की जो value निकल के आ गई 3 root 2 तो यहाँ पर क्या हुआ बिटा यहाँ पर जो है सारी property काम कर रही है इसकी क्यों क्यों कि इसकी चारों हो जाएं जो है इनकी चारों जो हो जाएं है यह आपस में क्या हो गई equal हो गई AB is equal to BC is equal to CD is equal to AD is equal to 3 root 2 यह हो गया आप सभी का जब यह property काम कर गई तो हम कह सकते हैं कि न यह जो चंप और चंबिली जूब बरगे का बात कर रहे हैं कि यह स्क्वेर है ठीक तो यह रहा आप सभी का question number कौन सा question number 5 तर न question number 5 का solution अब थुड़ा सा आगे चला जाए question number 5 हो गया question number 6 देखा जाए क्यों आईए question number 6 को देखा जाए तो हम लोग किस question पर थे बटा तो हम लोग question number किस पर थे 6 पर question number हम लोग थे 6 पर तो question number 6 क्या कर रहा है थोड़ा सा देखा दिया जाए निम्न लिखित बिंदू द्वारा बनने वाले चत्रभूज का परकार बताईए यदि कोई है तो बताईए तथा अपने उत्तर के लिए कारड़ती भी दिए अब इसमें क्या करना है ये question आपको ये कह रहा है कि चार point आपको दिए गया है A B C D चार point आपको दिए गया है और ऐसे ही आपको पीछले questions में जो बताया गया है वर्ग की मतलब जो निकाला गया है आप सभी की जो value निकाली गयी है वर्ग की चार खोजाओं की वैसे ही इसको क्या करना है A B B C C D और A D में convert कर देना ये जो आपको चार point है ये किसको दर्साएंगे भाई ये तो चतर भूज को दर्साएंगे तो चतर भूज का ये कोई भी कोई निकाली चतर भूज बना देजे और आपको क्या करना है यदि चारों की value यदि चारों A B C चारों भूजाओं की value क्या equal आती है तो आप वर्ग कह देंगे कह देंगे की नहीं कह देंगे ठीक है चतर भूज का परकार बताना है यदि आप सभी के दो हुजाएं समान आपस में आती है जैसे ये समाना दे इसके और ये जो दो भूजाएं आपस में समाना दे तो क्या कह देंगे समान तक चतर भूज कह देंगे ठीक है ऐसे ऐसे आपको इस questions का solution करना है तो इसको थोड़ा सा कम देखा जागा इस पर थोड़ा सा कम फोकस किजिएगा फटा फट से इसको खतम करते हैं बस एक नजर इस पर डाल देते हैं थोड़ी से देखिए किस्टन नमबर फर्ष्ट देख लेते हैं ठीक है किस्टन नमबर फर्ष्ट देख लेते हैं यह कर रहा है यह इतना पॉइंट दिया है चार पॉइंट है चतर बोज के सीर्स बेंदूर यह भी निकाला है अब आपको वैलू फॉइंट आउट करना पता है वैलू को कैसे फू वेलू कितनी मिली है यह वी की वेलू कितनी मिली है अंडरूट में एट यदि एवी बीसी सीडी और एडी की वेलू अंडरूट एट आ जाए ना तो हम कहां के स्क्वियर बोल देंगे इसको क्या बोल देंगे स्क्वियर की पॉइंट है अब बीसी की देख लेते हैं वेलू यहां पर बेसी क्या किया है बेसी वी अंडरूट कितना आया है बेसी वी अंडरूट एट ही आया है तो ऐसे आपको वेलू पूट करनी है और ऐसे वेलू निकाल लेनी है अब सीडी देख लेते हैं सीडी सीडी दिख रहा होगा इस स्क्रेंट पे स्टी भी आपको इस स्क्रेंट पे डिख रहा होगा सीडी का point रखना है ऐसे 3-3 ऐसे जो point है उसके बाद क्या किया गया माइनस 3 और यह हो जब गा माइनस माइनस 1 प्लस हो जाएगा यहाँ पे और इसका square प्लस 1 का square माइनस 2 का स्क्वेर जब इसको फाइंड करेंगे तो यह हो जागा माइनस 2 का स्क्वेर और यह जागा माइनस 2 का स्क्वेर माइनस का किसी भी माइनस संख्या का वर्ग जो होता है वो धनातमक यानि की धन अंग को फर्दसित करता है क्या हो जाता है धन हो जाता है जैसे माइनस नौ माइनस साथ माइनस एक माइनस डू यदि इन सभी का वर्ग किया जाए तो यह धन संख्या हम पर मिल जाती है और यदी और यदी इनी संख्या का क्यों किया जाए ना तो वह संख्या रिड ही संख्या रह जाती है यह न यह बा अब थोड़ा सा और आगे देख लेते हैं एडी की वैलू कितनी आ गई एडी की वैलू कितनी आ गई अंडरूट में एट आ गई एडी की वैलू इस तरीके से निकाल लिया गया है अब जड़ा देखिए मैंने एक प्रापर्टी ऊपर बताई है पिछले वाले वीडियो में पिछले वाले नहीं इसी वीडियो में मतलब पीछे बताया है पोईशन नमबर 5 में कि वर्ग की प्रापर्टी क्यों कॉनसी होती है मैंने बता दिया है तो वर्ग की प्रापर्टी क्या-क्या होती है मैंने पिछले वाले वीडियो में बताई है क्या-क्या यदि कोई वर्ग A, B, C, D है तो ये भुजाएं आपस में बराबर होंगी और ये भी बराबर होंगी नहीं कि चार भुजाएं बराबर होंगी फर्स्ट प्रापर्टी बताया था मैंने सिकेंड प्रापर्टी ये बताया था कि इनके जो कोड होते हैं इनके जो कोड होते हैं ये भी बराबर होते हैं 90 डिगरी के सारे कोड नाइंटी डिगरी होते हैं और एक प्रापर्टी ये बताई थी जो इसका मेन है वर्ग की पहचान करना वो यह है कि इनके बीच जो बिकड होते हैं बिकड ये सवाल लंबाई की होते हैं यानि कि यदि हम यहां से यदि हम A, D is equals to क्या करते हैं B, C के तो हम कह सकते हैं कि ये एक वर्ग है यहीं वर्ग यह किया गया है इसके नीचे तो यह जो वर्ग आप देख रहे हैं यहां पर A, C वाली तो यह जो यही वर्ग है यह देखिए चार आ गई और यहां पर भी चार आ गई कितना आ गई यहां पर यहां पर भी कितना आ गया भी लो चार आ गई तो इसलिए यह क्या कर दिया है अब इसकी थोड़ा सा पढ़ते हैं इसको समिकरट एक दो तीन चार पांच छह से इसलिए विंदो को क्या वना दिया चतुर वो जो वर्ग है तो यहां पे क्या कर दिया एक वर्ग बन गई न जो प्रापर्टी मैंने बताई है उस बुक से इसको किजिएगा आपको बताना कौन कौन सा कौन सा चतुर भूच है तो इसको बताने की जरूरत नहीं है यह आसान क्योश्चन है यह आपके लिए मैं हूमोर की तौर पर दे रहा हूं अब इसे लगाईएगा ठीक अब आगे चलते हैं नंबर सेवन हो गई की सटन नंबर कुस्टन नंबर सेवन ऊचैस्टन 17 आप शब्यक destructive नंबर सेवन-कि इसको धान से देखिएगा यह क्योशन हर बड़ इग्या में पूछा जाता है एक तो इसकी स्टेंटस को ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है यक्स अच्छ पर वह बिंदू याद कीजिए जो इतना और इतना से सम्दुरस्त है ठीक है कि तो यक्स अच्छ पे यह हो गया आपका यक्स एक्सिस और यह हुआ यक्स तो यक्स अच्छ पे किसी बिंदू का जो निर्देशांख निकालते हैं वो होता यक्स कामा जेरो ठीक तो यहां मैं पुझा एक सच्छ पर कोई एक ऐसा बिंदू स्थित ग्याद करना है जो इतना से समदुरस्त हो यानि कि इन दू पॉइंटों से समाम दूरी भी हो समझ रहे हो तो यहां पे यदि इस पॉइंट को क्या कर दिया जाए पी और यी भी कर दिया जाए कैसे यदि एक कोई यक्स एक्स है इसको पी ले लिया जाए इसको ए ले लिया जाए और इसको बी ले लिया जाए तो यहां पे एक ऐसा पॉइंट गयाद करना है यहां पे एक ऐसा पॉइंट याद करना है जो क्या हो इन दोनों से समान दो रिपुवाद इस्तीत हो तो यहां पर हम पॉइंट एक ले लेते हैं पॉइंट लेते हैं पी औहर इसका निर्द सांग क्या हो जाएगा अभी मैंने बताया कि एक्स और Y एकस इस पर every जैसे एक इस बिंददा निर्द सांग होता है वो X,0 होता है और Y पे 0,Y होता है ये Y के लिए है ठीक है तो ये मैंने बता है था ना आपको तो अब ज़रा देखिए यदि हम P का जो निर्दे सांग का कितना निकला है X,0 निकला है निकला है X,0 और A का पॉइंट कितना दिया गया है 2,-5 और B का पॉइंट कितना दिया गया तो अब हमको ग्या करना है अब इस में हमको ये दिखाना है कि PA यदि हम निकाले है कौन सा बिंदू यदि हम निकाले है PA is equal to PB हो जाए तो हम कह सकते हैं कि एक सच पे वो पॉइंट निकल जाएगा सबस्टाइब करना है यहां पर इक को माल लेना है इसको माल लेना है और इसको माल लेना है B. और यह यक्स अचिपे यक्स अचिपे जो किसी विंदू का निर्दिसांग होता है। अब कितना होता भाई साब ये अच्छे पिए किसी बिंदु के ने दें साब के एक्स कामा जीरो होता है तो इसको मालेंगे P ठीक है तो हमको कौनसा फार्मूला लगाना है P A is equal to P B तो P P और A के बीच डिस्टेंस का फार्मूला लगाएंगे ठीक है और P B के बीच डिश्टेंस का फार्मूला लगाएंगे तो यहां पर जैसे ही P A के बीच डिश्टेंस का फार्मूला लगाएंगे तो आपको यहां पर दिख रहा होगा कि A में यक्स 1 जो है 2 है और यक्स 2 क्या है यक्स है तो 2 माइनस X का फार्मूला क्या है प्लस माइनस 5 यानिकी माइनस Y1 और 0 यानिकी Y2 इसका इसको यहां पर सिक्वेंस इतर उदर कर सकते हैं यक्स 2 माइनस X1 भी कर सकते हैं या X1-X2 भी कर सकते हैं क्योंकि यदि minus में भी मिलता तो इसका ओर क्या हो जाता है धन हो जाता है कि नहीं तो यहीचीज है तो अब यहां पर फार्मूले लग गए है P और P वी का निकल गया इस तरीके से P वी का भी निकल गया इस तरीके से पीबी का भी निकल गया नै पीबी भी निकल गया यहां पे ठीक पीबी निकल गया अब क्या किया है दोनों पच्छों का जैसे यह वर्ग करेंगे दोनों पच्छों का वर्ग करने पे यहां पे हम क्या लिखेंगे बच्छों यहां पे लिखेंगे कि यहां पर लीखेंगे के यहां से रूट वोजाएगा लगर मिल जायगा और इसका लुकित को तोड़ेंगे तो तो एक्स वाली पॉइंट को एक्स की तरफ यानिकी एक्स को एक्स की तरफ ला देंगे और बाकी को साइड में भीज़ देंगे तो यही काम वहाँ पर किया गया है ठीक है यही काम किया गया है यहाँ पर अब जरा देखिए यहाँ पर क्या किया गया है इसका इसवर करके इस पर जो है यह जो फोर है जराँद्यान से देखिए ग़र की यहां से िखिए parte यहां से जो up 4 है यह कट रहा से कama किकने क्टा यहां से x2 क्ट रहा है एकसि स्क्टार से की अधर्ग क्रों यहां पर यहां पे किया गया माइनस 8x और पचीस और माइनस 81 तो 81 में उसे 25 जाएगा तो आपका बचेगा 56 ठीक है? और इसके इस फ्कल्टो कितना है zero, तो वही काम यहां पे है तो यहां पे कौनब सा काम किया गया है वही काम किया गया यहां तक आगए हम लोग अब माइनस का यक्स करके अब 56 को जो है माइनस में तो जीरो को तरफ भेज देते हैं तो माइनस 8 यक्स is equal to 56 कर दे हैं तो यहां पर यक्स is equal to क्या मिल जाएगा बट्टे 8 मिल जाएगी आठश चका, आठश सते 56 इतनी वहलों निकलेगी भाई साब यह हो जाएगी 1 कि 8 सते 56 तो यहाँ पर यक्स की बढ़्य निकल लाई है सेवन निकल लाई है ठीक है तो हमको क्या गात करना भाई साब हमको पॉइंट लाना है ना एक्स एक्स पे हमको एक्स एक्स पे क्या लानी है हमको एक्स एक्स पे भाई सब पॉइंट हमको लानी थी क्या लानी थी हमको एक्स एक्स पे पॉइंट लानी थी एक्स एक्स पे पॉइंट लानी थी और एक्स एक्स पे किसी point condition कितना होता है x,0 होता है तो यदि आप x की value निकाले हैं 7 तो आप इस पर x अच्छी पे बेंदू का नाम कितना देंगे 7,0 बेलकुल सही जवाब यह हो जाएगी आपका x अक्सस पे इस्थीत बेंदू जो होगी यह होगी 7,0 अब इसी टाइप की एक और questions को देखते हैं जो y axis पे उच्छी थी तो यदि y का मान क्यात करना हो तो उपसु कैसे found out करें ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं आगे वाला question क्या करा कि y का वह मान क्यात किजिए जिसके लिए बिंदू कितना और के बिज की दूरी दस्मात रखा है ठीक है पी और क्यू कोई point दिया है ठीक है और y का मान यात करना आपको वहाँ पे आप मैं बताता हूँ इसको कैसे करना ठीक है अचरा ध्यान दिजिएगा जरा गौर से फो देखिएगा इसको कैसे देखिएगा गौर से देखिएगा केशन क्या कर रहा है एक नमबर हो ला है point p और q दिया है ठीक है यहाँ पे p है यहाँ पे q है p कितना दिया है 2 कामा माइनस 3 q कितना दिया है 10 कामा y यहाँ पे y की वह लोग फाइंड आउट करने है और इन दोनों की बीज की दूरी इन दोनों की बीज की दूरी इन दोनों के बीज की जो दूरी दिया है वो दिया है कितना 10 मात रख इतना मात रख 10 मात रख तो जियामेटरी में जो यूनिट का लगाया जाता है जियामेटरी में कि यदि कोई value find out करते हैं यदि a b is equal to 7 find out करते हैं तो यहाँ पे आपको लगाना रहता है मात्रत इसका unit होता है ठीक है तो यह बात समझ में आ गई तो इसका जो 20 का दूरी कितना दिया है 10 तो 20 की दूरी का formula आपको क्या लगाते हैं यक्स is equal to यदि pq है तो pq लगा देंगे यक्स 2-x1 का holy square फ्लस y2-y1 का holy square फारूला लगाते हैं कि नहीं लगाते हैं लगाते हैं तो अब जरा यहाँ पे देखिए y किया गया है काम यहाँ पे जरा इससे समझते हैं pq आपको लगा दिया गया है यहाँ पे 10-2 और y-3 y-3 हो जाएगी यहाँ पे 10-28 का square अंडरोड और यहाँ पे pq की value कितना दिया है दसी काई मैंने पहले ही बताया था तो pq की value जैसे ही तस्रीकाई रखेंगे यहाँ पे हो जाएगा अब च्या करेंगे दोनों पच्छों का वर्ग कर सकते हैं यहाँ पहले इसको solve कर सकते हैं ठीक है पहले इसको तोड़ते हैं अब यहाँ पे 10 is equal to under root y square 6y plus 73 अब क्या करना पड़ेगा अब तो दोनों पच्छों की वर्ग का तो करनी पड़ेगी है ना तो जैसे ही दोनों पच्छों का वर्ग करेंगे तो जैसे ही दोनों पच्छों का वर्ग करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से मिलेगी y का इस तरीक दोनों पच्छों का वर्ग हो गया अब यहाँ से इसको क्या करना है चेंच करना है 73 को किसको इधर लाना है इधर लाना है तो चा करना आपको अब यहाँ पे 73 को क्या करना है y का स्क्वेर प्लस 6y इसको इधर से मैंने इधर कर दिया तो यहाँ पे 27 बच जाएगी तो y का स्क्वेर प्लस 6y माइनस 27 यह आपकी विजिक च्वेर जीरो हो जाएगी यह आपका एक्क्वेसन बनी जाएगा तो क्योट्रेटिक किसको दोगास समीक्रोड को हल करना यदि आप नहीं जानते हैं और लान्योंस को हल करना नहीं जानते हैं तो आप समझ लेजे कि देखते हैं यह इंपस्ते हैं आजह बहुत ईंपस्याणा को हिसको कैना जो हमारा एक्क्वेसन बन किया है एक्योजन क्या बनके आया है? एक्योजन हमारा ये बनके आया है? अब हूं को या करना है कि ऐसा कोई संख्या, दो संख्या ले जिसका गुण अनफल कितना है? 27 और जोडणे पर कितना है? 6 आए, ठीक है? तो नत्री का 27 तो यदि 9 गूड़ी 3 वराबर करें तो 27 हमको मिल लही है माइनस प्लस को छोड़ दीजाएगी और यदि 9 में से 3 को घटा दें तो 6,3,9 तो घटाने या जोड़ने पे तो 6 आ रहा है ना तो यह बिल्कुल सही है इकोड़ा कने 27 आ रहा है तो यहाँ पे क्या करना आपको तोड़ देना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं इसको तोड़ देंगे तोड़ते हैं यहाँ यहाँ पे देखिए मैंने भी y किया और यह भी उसने यही किया है 9-3y 37 y का मन हो जाएगी y plus 9 minus 3 का मज़ y plus 9 तो यहाँ पे y plus 9 मिल जाएगी एक value और एक value मिल जाएगी y minus 3 मिल जाएगी तो यहाँ पे तो यहाँ पे गोर किजिएगा तो यहाँ पे 1 y is equal to minus 9 हो जाएगी और 1 y is equal to 3 हो जाएगी ठिक तो इसमें कौन सी point को लेना तो y का जो मान है माइनस नो और तीन है ठीक तो इसमें जो answer आपका निकल क्या रहा है y का मानगयाद करना था y की value वियाद करनी थी तो यह हो लिए आपका y का value यह हो जाएगा answer ठीक है question number 9 भी देख लेते हैं उसकी बाद आप सभी का साहर लगता है कि यह प्रस्णावली खत्प हो जाएगी क्यों प्रस्णावली तेन अभी दो question है ठीक ना तो question number 9 देख लेते हैं और question number 10 देख लेते हैं question 9 क्या कर रहा है ज़रा देखते हैं question 9 यह कर रहा है कि यदि इतना बिंदू इतना और इतना से समदुरस्ट तो यक्स की वैलू जाते दुरिया qr और pq pr भी जात करनी है ठीक है ठीक यहाँ पे क्या पुछा है qr तो यहाँ पे qr भी जात करनी है distance का formula लगा देंगे आपको निकल जाएगा ठीक और यहाँ पे pr भी जात करनी है तो p और r के साथ क्या करनी है रिष्टा बना देंगे इसका इस से mail कर देंगे इसका marriage कर देंगे तो आपको इसका भी value निकल जाएगी क्यों निकल जाएगी ना तो p q और r निकल सकते हैं ना qr और pr भी निकल सकते हैं और यदि समदुरस्त हो तो समदुरस्त का मैंने फार्मूला क्या बताया था वहीं यहाँ पर यदि p है समदुरस्त का फार्मूला मैंने क्या बताया था यहाँ पर p है और यहाँ पर q है और यहाँ पर कोई point है क्या दिया था यहाँ पर point भाई साब पी, क्यू बराबर क्या हो जायागा ? आर, क्यू है तो हम यहां से सम्तुरस्त वारी फार्मूला लगा देंगे डिस्टेंस की फार्मूला लगा देंगे पूइकि ओवर अर्मी तो आपकी भई लुट게 sight out हो जायगी ठीक है क्यों हो जायगी न तो ऐसे आपको सालोसन करनी है सम्दूरस की फार्वूले लगा के तो आपकी वैलू जो होगी निकल की आ जाएगी एंसर आपका निकल की आ जाएगा 9 रूप 2 अब आप इसको जो मैं स्लो कर देता हूं आप लोग इसका नोट कर सकते हैं इसके साथ ले सकते हैं एक सरो से दिखादू निकल लिए आप लोग नोट कर सकते हैं वीडियो को वब्वस करके और यहां से क्यू关 सकते हैं बिन्दू इन्ना का सुत्र लगा के निकाल सकते हैं ठीकना यह सब बताने वाली चीज नहीं है यह आप लोग खुद कीजिए और मैं होमर के तौर पे इसको दे रहा हूं अब क्येस्चन नंबर 10 देख लेते हैं क्येस्चन नंबर 10 भी हमको लगता है कि बताने की जर समदूरस्त थीक है ? आपको relation ज्यात करना किस्मे एक्स और वाई में ऐसे कुछ relation बनेगी इसकी इसक्षुन का relation ऐसे कुछ बनेगा X-Y is equal to 7 भी वन सकता है और X plus Y square sì同 day भी वन सकता है होनी कि ऐसे कुछ relation बनना sakay का X plus Y थीक है ? इसको कैसे लगाना ? आगे समदूरस्त वारी फार्मला लगा देंगे मैने पहले ही बता दिया यार कोई बुट है समदूरस्त पी और क्यों ऐसा ले लेना है। और इसमें कॉई point है बेच में यक्सका y है न तो यह क्या होगी यह equal होगी न इसको माल लो पी माल लो और इसको माल लो ym यहां अपर P m is equal to क्या हो जाएगे तो ऐसे फार्मूले आपको लगा कि क्यों कहो करने इसका पहली लेते हैं P और इसको मालने क्यों तो P Q पहले निकल लेजिए फिर क्या निकल लेजिए P और R निकल लेजिए तो PQ बराबर निकाल सकते हैं और PR बराबर निकाल सकते हैं अब जैसे ही दोनों निकल जाएंगे आप क्या करेंगे दोनों को नियमा अनुसार क्या करेंगे इक्वल कर देंगे यहां पर देखो दोनों को क्या करेंगे नियमा अनुसार इक्वल कर देंगे दोनों को इक्वल क करने के बाद दोनों पच्छों का वार्ग कर देंगे वार्ग करने के फश्यात इस तरीके से आपको बहुंदी निकलीगी ठीक है और इसको इधर उदर करके आपको इक्वेशन बना देनी है इक्वेशन बना देनी है इक्वेशन बना देनी है यहां पर आपका इक्वेशन बन के त्यार हो जाया यहां पर आपका इक्वेशन बन के त्यार हो गया भाई साथ जिरह देखिएगा यहां पर यहां पर आपका इक्वेशन निकल गया त्यार हो गय थो जैसे यहां से यहां पर एक चीश ध्यान दीजिएगा इस वाले equation में ना 4 common है जैसे 4 यहां से common लेंगे तो यहां पर 3x plus y और minus 5 बचेगा और जैसे फिर को इत करेंगे तो जो बन जाएगी तो आपका एक्वेशन इस तरीके से बन जाएगा इस तरीके से इस तरीके के इस तरीके के इस तरीके के इस बार तो वीडियो यहीं तक थाक ऐसा लगा लाइक किजिए शरके सब्सक्राइब किजिए और मिलते हैं हम लोग मेक्स्ट प्रसनावली 7.2 में ठीक है तब तक वेट किजिए और वीडियो जावरी ही प्रवाट की जाएगी 7.2 की